नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में जो डिस्कस करने वाले हैं वो करने वाले हैं tata power स्टॉक के बारे में। और tata power को क्यों डिस्कस करेंगे? क्योंकि टेक्निकल ट्रेंड इस समय न केवल tata power का बल्कि यहाँ देखेंगे तो पूरे टाटा सेक्टर के स्टॉक का ट्रेंड निगेटिव है। मेनली जो ट्रेंड निगेटिव है टाटा केमिकल, टाटा इन्वेस्टमेंट, उसके बाद टाटा कंज्यूमर, फिर कम्युनिकेशन, स्टील, मोटर और पावर, सभी देखेंगे तो डाउन ट्रेंड में ट्रेड करते दिख रहा है। यानी कंबाइंड जो है ग्रुप में ही प्रॉफिट बुकिंग दिखी। तो tata power के आगे के ट्रेंड और न्यूज को समझे इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करेंगे। tata power के जो रिसेंट के अनाउंसमेंट हैं, यहाँ कुछ भी बड़ी अपडेट्स नहीं है। फीड में हमने देखा था कि रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर के गवर्नमेंट काफी स्ट्रांग है। सोलर पावर प्रोजेक्ट जो है गवर्नमेंट के तरफ से वन करोड़ हाउस के ऊपर लगाने के बात है, जिसका सबसे बड़ा प्रोड्यूसर tata power है। इन सभी के लिए न्यूज में ट्रेंड होते दिखा, लेकिन इस समय टेक्निकल ट्रेंड वीक है और वीक होने के बाद भी सेक्टर को आउट परफॉर्म कर रहा है। यहाँ देखेंगे तो सेक्टर भी इस समय निगेटिव ट्रेंड में दिख रहा है और ये स्टॉक भी। एक बार अगर चार्ट को देखें तो ये चार्ट अपने सपोर्ट को रिस्पेक्ट कर रहा है, इसीलिए हमने कहा कि शॉर्ट तो बिल्कुल नहीं करेंगे। अगर आप इस समय शॉर्ट करना चाहते हैं तो मिनिमम ये जो 360 का लेवल है इसको ब्रेकडाउन करने दें, तभी हम 320 जैसे टारगेट को लेंगे। तो शॉर्ट करने वाले वेट करें 360 के लेवल का, लेकिन लॉन्ग करने से भी बचेंगे। लॉन्ग तभी करेंगे ये 360 से लेकर के ये 360 टू 400, ये नो ट्रेडिंग जोन है। इस जोन को बिल्कुल इग्नोर करें, वेट करें एक बार ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करने का, फिर हम बड़े टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यहां देखेंगे सेक्टर भी इस समय सपोर्ट ले रहा है, अगर ये सपोर्ट रहा तो ठीक है, नहीं तो पूरे सेक्टर में भी एक डाउनफॉल दिख सकता है। तो ओवरऑल इस समय मेजर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पे है। अगर आप लॉन्ग करते हैं तो प्रॉपर एसएल के साथ करेंगे, अदरवाइज इग्नोर करें। टाटा केमिकल में तो कहा ही था हमने कि 1020 के आसपास का सपोर्ट है, ये सपोर्ट दिख सकता है और इस समय देखें तो सपोर्ट के आसपास ही दिखता है। बिल्कुल क्वेश्चन बढ़ते हैं, थोड़ा टाइम यहाँ पे स्पेंड होते दिख सकता है।